श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले भैरव बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। बहुत सारे साधक, बहुत सारे उच्च साधक भी कई बार किसी देवी या देवता को प्रसन्न करने के लिए साधना करते हैं और हर तरीके से परिपूर्ण होते हुए भी वो किसी विशेष देवी या देवता को प्रसन्न नहीं कर पाते हैं। नाथ संप्रदाय में ऐसी स्थिति में एक विशेष मंत्र का प्रयोग किया जाता है, जिसके अंत में आता है जो देव ना पधारे उसको फटकार। मतलब जिस देव के नाम से हमने आवाहन किया है वो नहीं आए तो उसको फटकार मिलता है और उसके डर से जो है देवता प्रत्यक्ष होते हैं। लेकिन आम गृहस्थ साधकों को ऐसा करना वर्जित है, जिन पे गुरु कृपा नादी ना हो, ऐसे लोगों को फटकार मंत्र का प्रयोग नहीं करना चाहिए। लेकिन जो तांत्रिक मार्ग है, जो वाम मार्ग है, उसमें इसका एक उपाय बताया गया है और वो उपाय है देवता के वशीकरण का या देवी के वशीकरण का। इसमें जो आप सामान्य साधना में सामग्रियों का उपयोग करते हैं, उसके अलावा पूजन के लिए विशेष रूप से हमें चाहिए होगा एक चांदी का ग्लास, जिसमें आधा गुलाब की पंखुड़ियों से भरा हो और उसके ऊपर गुलाब जल हो। इसके ऊपर डालेंगे एक तुलसी का पत्ता। ये एक सामग्री है, ये सब मिला करके एक सामग्री है, ठीक है। एक भोजपत्र लेंगे और उस पर दो ट्रायंगल बनाएंगे, एक ऊर्ध्वमुखी ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, और दोनों एक दूसरे को ऐसे क्रॉस करेगा कि वो एक तारे की तरह दिखे। और जब ये पूरा बन जाए तो इसके ऊपर से एक हम गोलाकार बना देंगे जिसके अंदर में ये रहेगा, ठीक है। उस तारे के बीच में जिस भी देवी देवता की आप साधना कर रहे हैं उसका बीज मंत्र लिखेंगे, ठीक है। और ये जो चांदी का ग्लास हमने तैयार किया है इसको उसके ऊपर रख देंगे, ठीक है। फिर जिस भी माला से आप इस साधना को कर रहे हैं उस माला से इस यंत्र को घेरेंगे। कैसे? सबसे पहले तो एक लकड़ी का कोई आसन ले लेंगे, चौकी ले लेंगे छोटा सा, हाँ, और उसके ऊपर अगर भगवती है तो लाल वस्त्र, और अगर देवता है तो पीला वस्त्र हम उसके ऊपर ढकेंगे। फिर उसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे, चाहे तो ये तांबे का प्लेट हो या चांदी का प्लेट हो, और उसके ऊपर जो यंत्र अभी बनाया है उसको रखेंगे, ठीक है। अच्छा, ये जो यंत्र है ये बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। यंत्र दो इंच बाई दो इंच और वो चार इंच बाई चार इंच है, या फिर छः इंच बाई छः इंच ऐसे होना चाहिए। और इसके चारों तरफ जिस माला से आप उस देवी देवता का जाप कर रहे हैं उसको रख देंगे और फिर उसके ऊपर उस ग्लास को रखेंगे, ठीक है। ये साधना जो है आपको इकतालीस दिन तक करनी है, ठीक। अगर इस साधना को आप अपने पूजा स्थान पर करते हैं तो उत्तम। अगर आप इस साधना को शिवालय में करते हैं, किसी महादेव के मंदिर में शिवलिंग के सामने अगर आपको जगह मिल जाए वहाँ करते हैं तो अति उत्तम। अगर शिवालय के मतलब शिव मंदिर के प्रांगण में करते हैं तो भी ये बहुत उत्तम माना जाता है, ठीक है। जब ये यंत्र व्यवस्था आपने तैयार कर लिया तो चारों कोने पे एक एक फल रखेंगे और सब फल अलग अलग होगा, ठीक है ना। और सामने कुछ पकवान बना करके चढ़ाएंगे, मतलब ये जो बाजार में पकवान आता है वो नहीं आता, वो नहीं डालना चाहिए, वो अशुद्ध होता है। दूसरा कि शक्कर मतलब चीनी नहीं डालेंगे, जब भी डालेंगे तो उस पकवान में गुड़ डालेंगे, ठीक। घी का दीपक जलाएंगे, घी का दीपक आपके बाईं ओर रहेगा और धूप जो है आपके दाहिने ओर रहेगा, ठीक है। जब पूरा यंत्र बन जाए तो अष्टगंध से उस यंत्र पर जो आपका रिंग फिंगर है राइट हैंड का, उससे छींटा मारेंगे, ठीक। तो क्रम क्या रहेगा? क्रम रहेगा कि सबसे पहले आपने यंत्र बनाया, ठीक है, और यंत्र बनाने के बाद एक लकड़ी की चौकी पर एक वस्त्र बिछाया, लाल या पीला, वो डिपेंड करता है कि आप किसकी साधना कर रहे हो, देवी या देवता का, ठीक है। उसके ऊपर एक आपने प्लेट रखा, चाहे तो तांबा का या सिल्वर का, उसके ऊपर आप इस यंत्र को रखेंगे। यंत्र के ऊपर उस ग्लास को रखेंगे जिसमें गुलाब, गुलाब जल और तुलसी का पत्ता रखा हुआ है, और उसको यंत्र के ठीक मध्य में डाल देंगे, जो बीज अक्षर उससे ढक जाए। और उसके बाद इस यंत्र के चारों तरफ और उस प्लेट में ही जिस जाप माला से आप साधना करते हैं उसको रखेंगे, ठीक है। ये सारी व्यवस्था पूजा रूम में हो सकती है आपके, शिवालय में हो सकती है, या फिर शिव मंदिर के प्रांगण में हो सकती है। उसके बाद चारों तरफ उस यंत्र के, उस प्लेट के बाहर, हाँ, आप चार फल रखेंगे, है ना। चार फल रखने के बाद चौकी के नीचे और आपके और चौकी के बीच में कम से कम ढाई बित्ता का अंतर होना चाहिए। उस बीच में जो है आप नवेद चढ़ाएंगे, फिर दाहिनी ओर दीपक रखेंगे यंत्र के अपने बाईं ओर, और दूसरे तरफ में आप धूप रखेंगे। धूप किसी भी जातक का हो सकता है सिवाय लुबान का, ठीक है। और उसके बाद अष्टगंध लेकर के एक छींटा मारेंगे उस यंत्र पर। ऐसा नौ दिन तक हम करेंगे उस स्थान पर, और कोशिश करेंगे कि स्थान परिवर्तन ना हो। अगर मंदिर का प्रांगण है तो आप कुछ कर नहीं सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है एक रुद्राक्ष की माला लेंगे और उस पर 108 बार जो मंत्र बोल रहा हूं उसका जाप करेंगे, ठीक है। मंत्र है ओम हंग स्वाहा, ओम त्वंग स्वाहा। उसके बाद देवता या देवी का नाम, जैसे नारायण, महादेव, भैरव, गणपति, देवाय, ओम ह्रीं क्रीं भैरवाय, ओम फट फट स्वाहा, ओम हंग स्वाहा, ओम त्वंग स्वाहा। उसके बाद देवता का नाम देवाय, ओम ह्रीं क्लीं भैरवाय, ओम फट फट स्वाहा, ओम हंग स्वाहा, ओम त्वंग स्वाहा, अमुक देवाय, ओम ह्रीं क्लीं भैरवाय, ओम फट फट स्वाहा, ठीक है। ये सिर्फ जो आप जाप कर लेंगे। इसके बाद जो है जिस भी देवता की आप साधना कर रहे हैं उसका जिस भी विधान से आप पूजा करते हैं, इस विधान को करने के तुरंत बाद उस विधान से पूजा करेंगे, ठीक है। ऐसा नौ दिन तक करने से वो देवता वशीभूत हो जाते हैं। देखिए अब एक चीज समझ लीजिए, देवता सिद्ध कब होते हैं और वशीभूत कब होते हैं। आपकी पूजा वहां तक पहुंच रही है, मतलब देवता ने आपको नोटिस कर लिया, वो हुआ ध्यान आकर्षित करना देवता का। तो इस साधना से जो देवता का ध्यान आप तक नहीं पहुंच रहा है, उन देवता का ध्यान आप तक आ जाएगा। उसके बाद जो साधना का आपका विधान है वो सवा लाख जाप करके पुरुषाचरण करने का हो, या 21 दिन में साबर मंत्र हो, 11 दिन में साबर मंत्र हो, जो भी है विधान आपका, उस विधान से फिर जब आप साधना करेंगे तो जो देवता का आपको प्रभाव मिलना चाहिए, वो चाहे सपने में आपको आके अपना अपने होने का प्रमाण दे या आपको आपको प्रत्यक्ष दिखे या आप वचन में बांधना चाहते हैं, वो आप पर है।
तो वो जो भी आप करना चाहते हैं वो हो जाएगा। बहुत ही उम्दा साधना है। जो फंसे हुए हैं, जो अटके हुए हैं, जो देवताओं को देखना चाहते हैं, जो समझना चाहते हैं तंत्र मार्ग को, उनके लिए बहुत उत्तम साधना है। आप सभी करें, ऐसा आप लोगों से मेरा अनुरोध है। ठीक है, जिनको दिया है आज तक वो सफल ही रहे और आप लोग भी सफल ही रहिएगा। आज के लिए इतना ही। भगवान काल भैरव आप सभी को साधना में सफलता दे, ऐसे उनसे मेरी प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।
देवराजसेव्यमानपावनाङ्घ्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरम्।